नमस्कार। इससे पहले आप मेरे साथ William Shakespeare की Sonnet No 116, जो कि थी let me not to the marriage of two minds, और Sonnet No 29 पढ़ चुके हैं और अभी हम पढ़ते हैं Sonnet No 30। ये जो Sonnet No 30 में जो विचार हैं वो कनेक्टेड हैं Sonnet No 29 से। तो अगर आप Sonnet No 29 को इससे पहले पढ़ लेंगे तो Sonnet No 30 आपको अच्छे से समझ में आएगी, क्योंकि वही विचार वही थॉट्स कंटिन्यू हो रहे हैं यहाँ पर भी। तो शुरू करते हैं इसको। व्हेन, जब, टू द सेशंस। सेशन क्या होता है? अक्सर जब कोर्ट लगता है, यानी अदालत लगती है, तो उसका, उसको कहा जाता है कि the court is in session, यानी दरबार लगा हुआ है, अदालत लगी हुई है, कोर्ट सेशन में है। लेकिन यहाँ पर सेशन का मतलब होगा एक तरीके से एक्यूमुलेशन, यानी मीटिंग। तो व्हेन, जब, टू द सेशंस यानी कि संग्रह में, कलेक्शन में, of sweet silent thoughts, sweet मीठे, साइलेंट शांत, थॉट्स विचार। तो जब शांत मीठे विचारों के संग्रह में, so one in the collection और in the accumulation of sweet calm thoughts, ideas. ऐसे में uh, जब ये वाली लाइन पढ़ते हैं तो हमको याद आता है विलियम वर्ड्सवर्थ का emotions recollected in tranquillity. Emotions यानी भावनाएँ, रिकलेक्टेड जो याद की जाती हैं, इन ट्रैंक्विलिटी माने शांति में। तो वैसी ही कुछ यहाँ पर भी फीलिंग है, स्वीट साइलेंट थॉट्स यानी एकदम मीठे शांत विचारों में। तो उन विचारों के सेशन में यानी उनके कलेक्शन में जब वो मेरे दिमाग में छाए हुए होते हैं, when there is a meeting, when there is an accumulation, when there is a collection of sweet silent calm peaceful thoughts means ideas. So when there is an accumulation of peaceful sweet, uh, ideas in my mind, तब क्या होता है? आई सम्मन अप, सम्मन माने बुलाना, सो आई कॉल अप, मैं बुलाता हूँ। रिमेम्बरेंसेस माने Remembrance क्या होती है? याद। मैं बुलाता हूँ याद को, यानी I call up memories of things past. Things चीजें, पास्ट जो गुजर गई, अतीत की। So all the things, all the incidents that have happened in the past, in the bygone times. तो जो गुजरे हुए जमाने में चीजें हुई हैं उनकी याद को मैं बुलाता हूँ।
और क्या करता हूँ? आई साई, साई मीन्स आहें भरना। So I lament, I cry over, I lament over, I wail over, I weep over. किस चीज पर होता है? The lack means कमी, want, scarcity of many a thing. Many a thing, देखिए मैनी और अ जब लगा होता है तो आगे जो नाउन होता है वो भी, अ, सिंगुलर आता है, और उसके बाद कहीं वर्ब भी आएगी तो वो भी सिंगुलर आएगी, अ, लेकिन मीनिंग, अ, उसका प्लूरल में निकलता है। तो मैनी अ थिंग का मतलब मैनी थिंग्स, बहुत सारी चीजें। तो मैं किस चीज पर होता हूँ? The lack of many a things. Many a thing मतलब कि many things. I cry over, I wail over, I weep over the scarcity of many things. I sought, sought seek की सेकंड और थर्ड फॉर्म है, तो यहाँ पर ये सेकंड फॉर्म है, पास्ट इंडेफिनिट टेंस है यहाँ पर। आई सॉट मीन्स मैंने चाही, I wanted, I desired, I wanted to possess them. तो बहुत सारी चीजें जिनको मैंने चाहा। And with old woes, with old means पुराने, वोज मीन्स सॉरोज, सफरिंग्स, कष्ट। तो विद ओल्ड वोज पुराने कष्टों के साथ, पुराने दुखों के साथ। न्यू वेल, न्यू नए, वेल मीन्स रुदन, रोना, क्राइज, सॉब्स, नई आहें, नया रुदन, नया विलाप। New wail my dear time, my precious time, मेरे कीमती वक्त को वेस्ट, बर्बाद करते हैं। यानी पुराने दुखों के साथ नए रुदन, नए विलाप मेरे कीमती वक्त को बर्बाद करते हैं। With old memories, old sorrowful memories, new cries, new lament waste my precious time. Then, तब, कैन आई ड्राउन, मैं डुबा सकता हूँ। एन आई, एक आँख, यानी मेरी आँख, उस वक्त मैं अपनी आँखों को डुबा सकता हूँ। और मेरी आँखें हैं कैसी? Unused means they are not accustomed to, they are not habitual to, यानी वो आदी नहीं है, वो अभ्यस्त नहीं है, उनको आदत नहीं है किस चीज की? टू फ्लो, रोने की, to cry, to lament, to weep. मेरी उन आँखों को मैं आंसुओं में डुबा सकता हूँ जिनको कि रोने की आदत ही नहीं है।
किसके लिए? किसके लिए डुबाएगा भाई? For precious friends. Precious means valuable, कीमती, फ्रेंड्स दोस्त, मेरे उन दोस्तों के लिए who were valuable for me, जो मेरे लिए बेशकीमती थे, अब कहाँ है? हिड, छिप गए हैं। They are hidden in death's dateless night. Death's मृत्यु की, डेटलेस एंडलेस जो कभी खत्म ही नहीं होती, नाइट रात। तो ऐसी रात में मृत्यु की में वो छिप गए हैं, which never comes to an end. That night of death is endless, eternal. And weep, और मैं रोता हूँ, एफ्रेश फिर से, again, love's long since, love's प्यार की, लॉन्ग सिंस लंबे समय से, कैंसल्ड जिनको कैंसिल कर दिया गया, तोड़ दिया गया, वो कसमें, है ना, जो हमने प्यार की कस्में खाई थी, हमारे साथ किसी ने प्यार की कस्में खाई थी और वो कैंसिल कर दी, तोड़ डाली, उन कस्मों की खातिर मैं फिर से रोता हूँ। And weep afresh means I cry again, I lament again. किस चीज पर रोता हूँ? लव्स लॉन्ग सिंस कैंसल्ड वो, प्यार की बहुत पहले, लंबे समय पहले तोड़ दी गई कस्मों की खातिर। एंड मोन, और आहें भरता हूँ। द एक्सपेंस, एक्सपेंस क्या खर्चा आया, क्या कीमत चुकाई, एक्सपेंस वैल्यू प्राइस, है ना, जो कीमत मैंने चुकाई, ऑफ मैनी बहुत सारे, many a vanished sight, vanished means जो गायब हो गए, the, the sights, the scenes, sights means scenes दृश्य, वेनिश्ड जो गायब हो गए, disappeared. So I mourn means I lament over, I wail over, I cry over the expense, the value of those scenes which have vanished, many scenes which have vanished, and I had to pay a great price for them. यानी बहुत सारे दृश्य जो मेरे जीवन में आए थे, जिनके लिए मैंने बहुत बड़ी कीमत चुकाई थी और वो गायब हो गए, मैं उन पर रोता हूँ, उनकी उस कीमत पर रोता हूँ जो मैंने चुकाई। Then तब, कैन आई ग्रीव, मैं रो सकता हूँ। ग्रीव मीन्स रोना, रोता बहुत है, पूरे आप देखेंगे इसमें रोता बहुत है शेक्सपियर।
एंड then then तब can I grieve मैं रो सकता हूँ at grievances grievances sorrows sufferings miseries तो मैं रो सकता हूँ एट ग्रीवेंसेस यानी कष्टों पर रो सकता हूँ। फोर गॉन फोर माने पहले गॉन चले गए, जो के पहले चले गए मतलब पास्ट में, अतीत में गुजर गए। So the sorrows and sufferings that I have endured in the past, that I have tolerated in the past, that I have borne in the past, जो मैंने बर्दाश्त किए हैं फोर गॉन अतीत में चले गए। And heavily from woe to woe tell over and heavily heavy तो होता है भारी। अब यहाँ तो भारी क्या है भैया? वज़न, वैसा वज़न नहीं है। आपके दिल पर भी तो एक वज़न होता है ना, जो किलोग्राम में नहीं तोल सकते आप। गहरा होता है दिल पर जो बोझ होता है, वो वाला है ये। एंड हैवीली तो हम यहाँ पर हैवीली का जो मीनिंग निकालेंगे सैडली निकालेंगे और बड़े दुख के साथ। From woe to woe woe to woe एक कष्ट से दूसरे कष्ट तक। टेल ओवर बता सकता हूँ, सुना सकता हूँ। क्या सुना सकता हूँ भाई? दुख के साथ एक कष्ट से दूसरे कष्ट तक सुना सकता हूँ। Means I can tell over I can tell I can narrate my miseries, my sorrows with a heavy heart, with a sad heart. The और क्या सुना रहा है भाई? The sad account, sad, miserable, sorrowful account, हिसाब किताब, लेखा जोखा, डिटेल, हाँ, the sad detail, the the sorrowful details, दुख से भरा हुआ हिसाब किताब, दुख से भरा हुआ लेखा जोखा, किसका? ऑफ़ फोर बिमोन्ड मोन। ये फोर फिर से आ गया, पहले भी आया था four, F O R E four, और तब भी मैंने बताया था फोर का मतलब जो पहले ही हो चुका है। बिमोन्ड मोन मतलब आहें भरना, रोना, फोर बिमोन्ड जिन पर मैं पहले ही रो चुका हूँ, मोन फिर वही वही रोना मतलब दुख, कष्ट, विलाप। तो जिन दुखों पर, जिन कष्टों पर मैं पहले रो चुका हूँ, उनका मैं अकाउंट दे सकता हूँ, उनका मैं डिटेल्स दे सकता हूँ, उनका मैं विवरण दे सकता हूँ, उनका मैं लेखा जोखा दे सकता हूँ। विच आई नाउ पे, विच जो कि आई मैं नाउ अब पे चुका रहा हूँ। I am paying for them now, I am bearing the expenses for them now, as if जैसे कि नॉट पेड बिफोर, मैंने पहले पे किया ही ना हो, ऐसे चुका रहा हूँ जैसे कि पहले मैंने उधार में ले ली कोई चीज और चुकाया नहीं, तो अब रो रो के उनको सबको चुका रहा हूँ।
As if I have not paid before, as if I have taken a loan. मैंने जैसे कोई कर्जा ले रखा हो और रो रो के उस कर्जे को मैं अब चुका रहा हूँ। लेकिन फिर से वही बात जो Sonnet No 29 में थी इससे पहले, फिर से वही बात, यानी इतने सारे कष्ट, इतने सारे दुख, इतना सारा रोना, सिसकियां, आहें, सब का इलाज एक ही है। क्या है? बट, लेकिन, इफ, यदि, the while, जिस पल, I think, मैं सोचता हूँ, ऑन दी, तुम्हारे बारे में, डियर फ्रेंड, मेरे प्यारे दोस्त, मेरे प्यारे अजीज दोस्त, जब मैं तुम्हारे बारे में सोचता हूँ, ऑल लॉसेस, सारे नुकसान, आर रेस्टोर्ड, उनकी भरपाई हो जाती है, एंड सॉरोज, और कष्ट, एंड, समाप्त हो जाते हैं। जैसे ही तुम्हारा ख्याल आता है मेरे दोस्त, मेरे सारे कष्टों की, सारे नुकसानों की भरपाई हो जाती है और मेरे सारे दुख समाप्त हो जाते हैं। ये दोस्त जैसे दोस्त ना हुआ, एक रामबाण हो गया। रामचंद्र जी का जो बाण है वो हर मर्ज की दवा है। रामबाण औषधि कहलाती है हमारे यहाँ, जो कोई ऐसी दवा हर चीज़ में काम आए। भाई आपको बुखार आया, ये दवाई खा लो, सर में दर्द है, ये दवाई खा लो, और कोई कष्ट है, ये दवाई खा लो। तो एक ही दवाई जब सारे कष्टों में काम आती है तो हम उसको बोलते हैं panacea, P A N A C E A, panacea. और हमारे हिंदी में बोलते हैं रामबाण औषधि। तो ये जो दोस्त हैं इनके, मिस्टर डब्ल्यू एच, ये हर मर्ज की दवा हैं, ऐसा लगता है। तो जैसे ही उनका ख्याल आता है शेक्सपियर को, शेक्सपियर सारे अपने कष्टों को भूल जाता है, वो अपने आप को बहुत रिच, बहुत प्रॉस्पेरस फील करने लगता है, जैसा कि Sonnet No 29 में भी किया था और Sonnet No 30 में भी वो कर रहा है। और आप देखते हैं कि ऊपर से जब आप पढ़ना शुरू करते हैं तो आप भी उसके साथ साथ फील करते हैं ये कि भाई कितना कष्ट में है William Shakespeare, आप सिंपथाइज करने लगते हैं उसके साथ, आप भी एक तरीके से रोने लगते हैं कि इतना कष्ट है, इतना दुखी है ये, और भाई बड़े दुख में है। लेकिन लास्ट तक आते आते वो खुद भी होपफुल हो जाता है एंड में आते आते, और हम भी उसको देखकर थोड़ा होपफुल महसूस करते हैं, क्योंकि हम लोग देखिए ऐसा कोई नहीं है हम में से जिसकी लाइफ में कष्ट ना हो, प्रॉब्लम्स ना हो, हम सभी फेस कर रहे हैं। लेकिन अगर एक चीज़ भी पॉजिटिव हमारे पास है, एक चीज़ भी अगर अच्छी हमारे पास है, तो हम भी शेक्सपियर की तरह महसूस कर सकते हैं अपने आप को रिच एंड प्रॉस्परस। हम भी होपफुल हो सकते हैं। We can also be optimistic like William Shakespeare. तो हर सोनेट से जैसे हमको लग रहा है कि कुछ सीखने को मिल रहा है। Sonnet number ट्वेंटी नाइन में भी ऐसा लगा कि देखिए हमको कुछ सीखने को मिला और अभी Sonnet No थर्टी हमने पढ़ा तो इसमें भी हमको लगा कि भाई जब William Shakespeare एक दोस्त रखता है और एक दोस्त को पजेस करने की वजह से वो इतना खुश हो सकता है कि अपने सारे कष्टों को भूल जाता है तो कुछ ना कुछ तो हमारी लाइफ में भी, हमारे पास भी ऐसा है ना, जिसको सोचकर हम ऑप्टिमिस्टिक हो सकते हैं, हम खुश हो सकते हैं। तो जब आप क्रिटिकल एप्रिसिएशन लिखें इसकी या फिर एक्सप्लेनेशन लिखें तो आप भी क्रिटिकल कमेंट्स में नीचे डाल दीजिएगा कि भाई एक तरीके से this is a moral lesson for all of us that we can be optimistic in our lives if we possess some positive things और ऐसा तो कोई भी नहीं है जिसके पास एक भी चीज़ पॉजिटिव ना हो। तो इसके साथ ही ये वीडियो हम समाप्त करते हैं। धन्यवाद।